हेलो दोस्तो, क्या आप यूट्यूब पर वीडियो देखकर ठक गए हो, लेकिन अभी तक आपको परफेक्ट सेंसिटिविटी नहीं मिली? तो आज मैं ऐसी सेंसिटिविटी बनाने वाला हूँ, जो सभी Android डिवाइस में वर्क करने वाली है, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो, तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दो, और अपने दोस्तों में शेयर कर दो, चलो शुरू करते हैं, तो पहले हम Red Dot के बारे में बात करेंगे, Red Dot, Holo और Adios, इन तीनों की सेंसिटिविटी यहां से कंट्रोल होती हैं, और ये Mid Range में यूज होते हैं, Mid Range में Aim Transfer बहुत जरूरी होता है, 300 पर रखने से Aim Transfer नहीं हो रहा है, 400 फुल रखते हैं, फुल रखने पर बहुत अच्छे से Aim Transfer हो रहा है, अब 3X और 6X को सेट करते हैं, क्योंकि इन दोनों की सेंसिटिविटी सेम होती है, तो भाई, 6X की सेंसिटिविटी फुल रखने पर Aim Transfer तो हो रहा है, लेकिन Recoil Control नहीं हो रहा है, जबकि Long Range में हमें Aim Transfer की इतनी जरूरत नहीं होती है, अब इनकी सेंसिटिविटी को 300 रखते हैं, और अब देखते हैं, 300 रखने पर बहुत अच्छे से Recoil Control हो रहा है, अब 3X को भी देख लो, काफी अच्छे से Recoil Control हो रहा है, अब बात करते हैं 4X की, आपको पता होगा, कि ज्यादा तर हम 4X का Use Brust मारने में करते हैं, तो 4X की सेंसिटिविटी को हम 250 पर रखेंगे, जिससे हम चेस्ट पर Aim रखके Brust मारें तो Head Connect हो, तो आप इस सेंसिटिविटी का स्क्रीन शॉट ले लो, आपको डिस्क्रिप्शन में कोड मिलेगा वहां से भी यूज कर सकते हो, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाई!